नमस्काल, आप देख रहे हैं रिपोर्ट्स इंडिया कोरोना वाइरिस के बाद सबके निसाने पर आए चीन की घेराबंदी की तैयारी पूरी हो चुकी है जिस वाइरिस ने पूरी दुनिया के हेल्थ और एकनॉमिक सिस्टम को हिला कर रख दिया है अब उसी वाइरिस से पूरी दुनिया में ऐसे कोटनीतिक बदलाव होने जा रहे हैं जिसके बारे में अब से पहले किसे ने सोचा भी नहीं था चीन के खिलाफ खेराबंदी की पूरी प्लैनिंग अमेरिका ने की है चीन को हर मोर्जी पर मात देने की तैयारी है और इसमें अमेरिका समेट साथ देश एक साथ आकर चीन को कड़ा संदेश दे चुके हैं अमेरिका के विदेश मंत्री माइक पोमपियों ने एक साथ साथ देशों के साथ वर्चुल बैठक कर चीन को कड़ा संदेश दिया इस बैठक में भारत भी सामिल था। भारत के अलावा जापान, दक्षिन कोरिया, उस्ट्रेलिया, इसराइल और ब्राजील के विदेश मंतियों के साथ बैठक की गई। इस बैठक में कोरोना को लेकर जादा पारदर सिता बरतने का मुद्दा उठाए गया। अमेरिकी रास्टपती डोनल्ड ट्रॉम्प की तरफ से चीन पर लगातार निसाना साथने की रणनीती के अगले चरण के तौर पर देखा जा सकता है। इस बैठक में अमेरिकी विदेश मंत्राले की तरफ से जारी बयान के मताबिक इस बैठक में कोविड-19 के खिलाफ लडाई में अंतरास्टे सहीयोग, पारदर सिता और जिम्मेदारी तई करने के मुद्दों पर चर्चा हुई है। इनके बीच भविस्य में होने वाले स्वास्त संबंधी संकट और कानून सम्मत अंतरास्टे विवस्ता कायम करने की विसेय पर भी चर्चा हुई है। अमेरिकी विदेश मंत्राले का ये बयान पूरी तरह से चीन को निसाना बनाने वाला है। अमेरिका लगातार चीन पर ये आरोप लगा रहा है कि उसने कोरोना को लेकर जरूरी जानकारिया छिपाई और पारदर सितार नहीं वरती। अमेरिका का चीन के खिलाफ उठाए गया ये कदम असरदार भी साबित होता दिख रहा है। बैठक में अमेरिका के अलावाद जापान और आस्ट्रेलिया के विदेश मंत्री ने पारदर्सी व्यभार बरतने की बात कही। ऐसा पहली बार हुआ है कि अमेरिका ने कुछ प्रमुक देशों को एक साथ COVID-19 पर विचार विमर्ष करने को इकठा किया। अमेरिकी विदेश मंत्राले का बयान साफ तोर पर संकेर देता है किसमे साउथ चाइना सी का मुद्दा भी उठा है। चीन के अतिक्रमन को लेकर अमेरिका कानून व्यवस्ता तयार करना चाहता है। भारत समेश जापान औस्ट्रेलिया भी इस रुक से सहमत है। अमेरिका ऐसी बैठ़कर चीन पर कूटनीतिक दबाव बनाना चाहता है। दुनिया के बाकी देशों को चीन के खिलाफ एक जुट करना चाहता है। अमेरिका में कुरोना को लेकर हालात हर दिन बेकाबू हो रहे हैं। अमेरिका इसके लिए चीन को जिम्मदार मानता है। यही वज़े है कि वो बदले के लिए बेकरार है। और चीन को मात देने की हर वक्त प्लैनिंग में लगा है। चीन के लिए अमेरिका एक ऐसा चक्रवियो तयार कर रहा है जिसे भेदना ड्रेगन के लिए आसान नहीं होगा। और इसमें अमेरिका को भार्ग का साथ भी मिल रहा है। आज इस रिपोर्ट में बस इतना ही। अगर आपको हमारा विडियो पसंद आया तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले। रिपोर्ट सिंडे की खबर।